हाँ जी, स्वागत है आपका chai aur Code में। और ये वीडियो हाँ जी javascript सीरीज़ का ही है, बट थोड़ा कहानी इश वीडियो है, थोड़ी सी कहानी वहानी सुनाते हैं आपको यहाँ पे। ये टाइम है, उस टाइम की बात है जब react नया नया मार्केट में आया ही था। react वर्जन वन भी नहीं था, इनफैक्ट डॉट में वर्जन में चल रहा था और काफ़ी लोगों के पास अर्ली एक्सेस आ चुका था रेपो का और रेपो धीरे धीरे मार्केट में पॉपुलर हो रही थी कि फेसबुक ने कुछ लॉन्च करा है, बहुत ही गजब है, react है, वर्चुअल डॉम का कुछ कॉन्सेप्ट लेके आए हैं, पेज रीलोड ही नहीं होता है, जेक्वेरी से भी अच्छा है, बेटर इंप्लीमेंटेशन है और बहुत लाइट वेट है, फास्ट है, बड़ा रेवोल्यूशनरी टेक है। तो उस टाइम पे हम भी कोशिश कर रहे थे कि react को देखे डॉक्यूमेंटेशन, उस टाइम डॉक्यूमेंटेशन भी अच्छा नहीं था, मज़े की बात। आप बस एरर कर रहे थे, सॉल्व कर रहे थे, पूछ रहे थे टीम से, टीम भी बड़ी एक्टिव थी उस टाइम पे, अभी भी है वैसे तो। तब आ, कुछ हम ट्राई कर रहे थे कि कैसे करते हैं, क्योंकि हमें भी कोर्सेज बनाने थे और कोर्सेज काफ़ी एक्सपेंसिव थे, थ्री हंड्रेड डॉलर पर यूज़र, मतलब यूएस की बात है, इंडिया में तो अवेलेबल भी नहीं थे वो। तो तब उन सबको हम कर रहे थे। अब वहाँ पे क्या था कि उस टाइम पे ये जो आपके कॉल, बाइंड, अप्लाई, ये सारे मेथड है ना, ये एक्चुअली में वहाँ पे एब्स्ट्रैक्शन नहीं लगाया गया था उस टाइम पे react के अंदर। तो आपको बताता हूँ उस टाइम पे काम कैसे होता था, और I think यही सबसे बेस्ट एग्जांपल है बाइंड को समझने के लिए, जो कि हमारा टॉपिक भी है इस वीडियो का। तो आपको थोड़ा सा आइडिया लगेगा कि पहले के टाइम पे काम कैसे होता था जब react वर्जन डॉट्स में चल रहा था, वर्जन वन भी नहीं था, और कैसे कैसे एरर्स आ रही थी, क्या कॉमन इशू था, और कैसे जिनको javascript का अंडर द हुड पता था वो तो बहुत जल्दी उसको सीख रहे थे, लेकिन जिनको नहीं पता था वो स्ट्रगल कर रहे थे। वो एक दो एरर के बाद ऐसे सीख नहीं रहे थे, वो स्ट्रगल ही करते जा रहे थे। बट इसीलिए मैं कहता हूँ अंडर द हुड पढ़ना ज़रूरी है। अब आप तो लकी हैं कि आपको इतनी अच्छी सीरीज़ वगैरह यहाँ यूट्यूब पे फ्री मिल रही है, वरना ऐसी सीरीज़ और ऐसी नॉलेज के लिए अभी भी बाहर बूट कैंप्स होते हैं, इनफैक्ट इंडिया में भी होते हैं। पर यूज़र का seat easily thirty thirty five thousand के आसपास रहता है और एक या दो वीक में सारा ख़त्म करना होता है। तो अप्रिशिएट करना मत भूलिएगा, फ्री में मिल रहा है इसका मतलब ये नहीं कि लो quality है या फिर टाइम हमारा फ्री है, ठीक है। ये तो चलिए आपका प्रेम है इसलिए हम कर लेते हैं। तो चलिए आपको बड़ा ही बेसिक उस पर लेके जाते हैं हम बाइंड पे। और एक्चुअली में बाइंड को सीखने के लिए हमें javascript फाइल नहीं, हमें एक्चुअली में एचटीएमएल फाइल बनानी पड़ेगी। हाँ जी, bind dot H T M L. तो ठीक है जी, ये bind dot H T M L. अच्छा मैंने पुश भी नहीं करा काफ़ी टाइम से, अभी कर देते हैं। इस फाइल के बाद आपको Code फाइल्स भी दे देते हैं सारी, पुश कर देते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। क्या करना है, बेसिक एक्सक्लेमेटरी हिट टैब, ठीक है जी। और इसको मैं नाम देता हूँ कि ठीक है जी, आपका नाम आज से है react, ठीक है जी, react. सपोज करिए हम react का एक बेसिक फाइल यहाँ पे बना रहे हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले क्या करते हैं, एक बटन लेते हैं और इस बटन के अंदर हम लिख देते हैं बटन क्लिक्ड। ठीक है जी, बटन क्लिक्ड आ गया, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। गो लाइव कर देते हैं और हमारे पास ये लीजिए बड़ा सारा एक बटन क्लिक्ड आ गया है। इंस्पेक्ट करके देखते हैं और कंसोल के अंदर देखते हैं, कुछ भी नहीं आ रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है, कुछ आएगा कैसे, कुछ लिखा ही नहीं तो आएगा <laughs> कैसे।
बॉडी के अंदर जाते हैं और यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखते हैं। एक्चुअली में उस टाइम पे स्क्रिप्ट वगैरह लिखनी नहीं होती थी, आप react का डायरेक्ट ही प्रोजेक्ट एक इनिशियलाइज कर सकते थे। बंडलर वगैरह काफ़ी थे वहाँ पे, उन पर कभी और डिस्कस करेंगे। बट सपोज करिए उन्होंने क्या करा था बिहाइंड द सीन, एक क्लास बनाई थी। आप भी कुछ इसी तरह से करते थे, कुछ मेथड तो उन्होंने लिख दिए थे, uh, बाकी हमें लिखने पड़ते थे क्योंकि बटन पे करने के बाद क्या हो, फॉर्म डेटा कलेक्ट हो, सर्वर पे जाए, वो सब तो हमें ही करना है ना, तो बेसिक रिक्वेस्ट तो नहीं देंगे। तो सपोज करिए उन्होंने कुछ इस तरह से अपनी react की एक क्लास बना के हमें दे दी और यहाँ पे कुछ उन्होंने कंस्ट्रक्टर भी दे दिया। अब कंस्ट्रक्टर के अंदर वो क्या करते थे, सबसे पहले तो कुछ वेरिएबल्स वगैरह ये सब डिक्लेयर कर लेते थे। सपोज करिए उन्होंने दिस डॉट यूज़र नेम ही ले लिया या फिर कुछ सर्वर की वैल्यूज़ डिफाइन कर दी, दिस डॉट लाइब्रेरी, लाइब्रेरी की वैल्यू उन्होंने हार्ड कोड करके दे दी आपको कि react की लाइब्रेरी आप यूज़ कर रहे हैं। सपोज करिए बहुत सारे मेथड्स दे सकते थे, सर्वर देते थे हमेशा वो, uh, अभी भी देते हैं। तो आप जैसे ही उसको सर्वर को स्टार्ट करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट एक सर्वर स्टार्ट हो जाता है। Server started at H T T P colon slash slash local host colon three thousand और स्लैश यहाँ पे आपका सर्वर चल रहा है, जो भी है आपका सर्वर चल रहा है। तो ये बेसिक आपका कंस्ट्रक्टर एक बना दिया जाता था। अब कंस्ट्रक्टर के अंदर क्या होता था कि आपको कंस्ट्रक्टर के अलावा भी आपको कुछ मेथड्स वगैरह और डिक्लेयर करने होते थे। तो मैं चाहता हूँ कि जैसे ही इससे एक नया ऑब्जेक्ट बने, अच्छा ये मेरी स्पेशल रिक्वायरमेंट है तो गौर से सुनिएगा, बिजनेस रिक्वायरमेंट है। रिक्वायरमेंट क्या है कि जैसे ही ये रिक्वायरमेंट, बोलना लिखना एक बार कई बार डिफिकल्ट हो जाता है, ये लीजिए रिक्वायरमेंट कि जैसे ही ये पेज लोड हो आपका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाए react का। तो ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट होगा, ऑब्वियसली बात है कॉन्स्ट ऐप बना लेते हैं तुरंत ही react से, तो न्यू कीवर्ड यूज़ करके react ये हमने बना लिया, ठीक है जी, बन गया। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही ये काम हो जाए तो ये जो मेरा बटन है, इस बटन का मुझे रेफरेंस मिल जाए और एक मेथड हो जो कि हो हैंडल क्लिक का। अब वो क्या है कि फॉर्म सबमिट हो गया है या फिर बटन क्लिक, कुछ मैसेज कर दें। तो ठीक है, दो पार्ट है हमारे रिक्वायरमेंट के, एक तो उसका रेफरेंस मिल जाए बटन का और एक क्लिक करने पे कुछ क्लिक हो जाए कि कौन सा लॉग आ जाए या फिर फॉर्म सबमिट हो जाए, जो भी है। तो मुझे पता है कि बेसिक काम तो मैं बड़ा ईजीली कर सकता हूँ कि ये जो हैंडल क्लिक है आ, इसको मैं यहाँ पे एक मेथड लिख सकता हूँ। ये तो अभी तक आप समझ ही गए होंगे, इतना तो सभी को पता लग गया होगा। ये लीजिए हैंडल क्लिक आपने लिख दिया उसके अंदर। ये कर रहे थे अभी अभी हम क्लासेस वगैरह बना के, और कॉन्सोल लॉग कर देते हैं, यहाँ पे कॉन्सोल लॉग कर देते हैं कि आ, सिंपल सा क्लिक्ड और या फिर बटन क्लिक्ड। ठीक है, बटन क्लिक तो मैं करना चाह ही रहा हूँ, ऑब्वियसली बात है, लेकिन मैं कुछ वेरिएबल्स भी एक्सेस कर लेता हूँ, ये लाइब्रेरी, सर्वर, इनको भी एक्सेस कर लेते हैं ताकि पता रहे कि एक्सेस हो भी पा रहे हैं कि नहीं हो पा रहे हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पे ऑब्वियसली बात है दिस से ही करना पड़ेगा, तो ये लीजिए दिस डॉट सर्वर, तो आप एक्सेस कर लेते हैं। ठीक है, अब ऐसा क्या कर सकता हूँ मैं इस कंस्ट्रक्टर के अंदर, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जैसे मैंने यहाँ पे न्यू क्रिएट करा तो कंस्ट्रक्टर मेरे को रेफरेंस देगा इन सभी बटन्स वगैरह सबका।
तो कुछ मैनुअल Code लिखना पड़ेगा, लिखा ही होगा किसी ने वर्चुअल डॉम बनाने के लिए, सबका रेफरेंस लिया होगा पेज पे जितने एलिमेंट्स हैं उन सबका। तो बड़ा ईजी है, डॉक्यूमेंट से ही लेना पड़ता है और कोई आपके पास ऑप्शन है नहीं, यही under the hood C plus plus का डॉक्यूमेंट चलता है पूरा आपका। तो आपने क्या करा, क्वेरी सिलेक्टर लिया और क्वेरी सिलेक्टर को बोला कि जो भी एलिमेंट्स है उनका, वैसे तो नोड लिस्ट से लिया जाता है, इंटरनल react में जाके देखेंगे तो, बट ठीक है अभी के लिए हम बटन ही ले लेते हैं, ईजी हो जाएगा थोड़ा सा। और उसके बाद हम क्या करते हैं, इस बटन पे एक ऐड इवेंट लिसनर लगा देते हैं। तो ये लीजिए ऐड इवेंट लिसनर, इसको मैं थोड़ा सा नेक्स्ट लाइन में ले आऊँ तो ईजी रहेगा आपको समझने के लिए। ये लीजिए डॉक्यूमेंट पे हमने ऐड क्वेरी क्वेरी सिलेक्टर लगाया, उसके बाद ऐड इवेंट लिसनर लगाया। कौन सा इवेंट ट्रैक कर रहे हैं, सपोज करिए क्लिक ही कर रहे हैं, और कौन सा यहाँ पे आना चाहिए, ऑब्वियसली बात है हैंडल क्लिक आना चाहिए। तो ये हमारा हैंडल क्लिक। अब ऑब्वियसली बात है हैंडल क्लिक जो है, हैंडल क्लिक, तो हैंडल क्लिक डायरेक्ट तो काम करेगा नहीं क्योंकि उसका रेफरेंस ही नहीं है, तो दिस डॉट हैंडल क्लिक लगाना पड़ेगा। तो अभी टेक्निकली हमारा काम हो जाना चाहिए इतना अगर हम कर देते हैं तो। चलिए चल के देखते हैं क्या हो रहा है अब। बटन क्लिक करा तो हमारे पास बटन क्लिक तो आया, आ, यानी कि हमारा मेथड तो चल रहा है, यहाँ तक तो हम सही हैं कि हमारे पास ये ऑब्जेक्ट क्रिएट होते ही रेफरेंस आ गया है और क्वेरी सिलेक्टर बटन आपको मिल गया है और बटन क्लिक्ड यहाँ तक तो Code चल रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। लेकिन ये दिस डॉट सर्वर जैसे ही मैं एक्सेस कर रहा हूँ तो वही हमारी पुरानी कहानी जो हमने कॉल में पढ़ी थी कि हमारे दिस का रेफरेंस कहीं खो गया है, तो इसीलिए इसको अनडिफाइंड मिल रहा है। अच्छा, रेफरेंस पूरा ही खो गया है या फिर सिर्फ सर्वर नहीं मिल रहा है, ये भी देख लेते हैं। देख लेते हैं अब इस फंक्शन के पास क्या मेरे पास दिस का रेफरेंस है या नहीं है, ये भी देख लेते हैं। तो अच्छा, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि बटन क्लिक तो आ रहा है और दिस का रेफरेंस है इसके पास, कि दिस के अंदर ऐसा नहीं कि खाली, हमारे याद है आपको कॉल वाले जो हमने वीडियो बनाया था उसके अंदर तो खाली हो गया था, <laughs> रेफरेंस ही नहीं था किसी भी चीज़ का, बट यहाँ पे इसके पास रेफरेंस तो है बटन का। मतलब इतनी भी सिचुएशन ख़राब है नहीं, बट सिचुएशन थोड़ी सी यूनिक है कि दिस का रेफरेंस है और दिस में जो होना चाहिए था, क्योंकि ये बटन होना चाहिए था वहाँ पे, तो वो बटन भी है। तो ये दिस के अंदर, आ, क्योंकि दिस किससे आ रहा है, जिसने कॉल किया, दिस जिस, तो जिस किसने कॉल किया, तो इस डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर इस बटन ने कॉल किया, तो बटन का रेफरेंस तो है, ठीक है जी। आ, पर प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए? ऐसा बहुत होता था react के अंदर कि आपने मेथड बना दिया, लेकिन उस मेथड के अंदर उस बटन पे जब आप जाते हैं तो उसके ऊपर जब ऑन क्लिक लिखते थे आप और डायरेक्टली बोल देते थे कि ऐसा ऑन क्लिक वगैरह होते थे बटन के अंदर ही, तो यहाँ पे जैसे अभी react आगे देखेंगे तो इस बटन पे ही आप सीधा ही प्रॉपर्टी वहाँ लिख देते हैं कि ऑन क्लिक मुझे दो, तो ऑन क्लिक के अंदर हम यहाँ पे सीधा ही javascript इंजेक्ट कर देते थे और बोल देते हैं हैंडल क्लिक, और ये लीजिए हैंडल क्लिक। थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे क्लिक के अंदर, चलेगा बट समझिए। या तो इस तरह से लिख देते थे या फिर लिख देते थे कि ठीक है एरो फंक्शन के साथ यूज़ करने का, वो भी एक सिंटैक्स होता है, जब उसमें पढ़ेंगे और डिटेल में तब आपको बता दूंगा ये भी। और यहाँ पे लिख देते थे हैंडल क्लिक।
लेकिन वो Code चलता ही नहीं था। हाँ जी, उस Code में इतनी प्रॉब्लम होती थी, वो चलता ही नहीं था, क्योंकि उसका एक छोटा सा सिंटैक्स और था जो कि एक्चुअली में आपको पता होना चाहिए बिहाइंड द सीन जब ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो ये बड़ी कॉमन सिचुएशन है जब ऐसा होता है। तब ऐसी सिचुएशन के लिए आपके पास एक स्पेशल कीवर्ड होता है। वो कीवर्ड एक्चुअली में कॉल नहीं है, वो कीवर्ड है बाइंड, कि आपको इस बार मैनुअली फोर्सफुली सिर्फ बाइंड का रेफरेंस नहीं देना है, उस बाइंड को एक्चुअली में बाइंड करना है। वो कीवर्ड ही अपने आप में बता रहा है कि उसको अटैच करो अपने साथ। तो अटैच कैसे किया जाता है? तो दिस डॉट हैंडल क्लिक जो है वो क्या कर रहा है, यहाँ पे तो इसका दिस का नया रेफरेंस बन रहा है, लेकिन इसको बाइंडिंग करनी पड़ेगी कि ताकि आप इन सारे दिस का भी अपना रेफरेंस ले पाओ। क्योंकि देखिए अगर रेफरेंस पूरा ही नया कर दिया तो भी प्रॉब्लम हो जाएगी ना, कि वो बटन का पता ही नहीं रहेगा उसको कि कौन से बटन ने क्लिक करा था। तो उस केस में सिर्फ आप कॉल नहीं कर सकते, यहाँ पे आपको बाइंडिंग ही करनी पड़ेगी। तो ये लीजिए बाइंड किया और बस ये बाइंड के अंदर अपना दिस पास कर दिया। हाँ जी, बस इतना सा काम। अब क्या हुआ कि ये जो हैंडल क्लिक है वो अपना काम जो करना था उसका रेफरेंस तो चला गया उसके पास, लेकिन साथ में आपने ये दिस भी भेज दिया। तो यहाँ पे जितने भी आपके वेरिएबल्स हैं, जो भी फंक्शन है, वो सब भी उसके साथ अटैच होके चले गए, लेकिन उन्होंने कुछ ओवरराइट नहीं करा है। जो आपका बटन का रेफरेंस है हैंडल क्लिक के अंदर, जो उसको मिलना चाहिए था कि किसने कॉल किया, तो बटन ने कॉल किया, तभी तो उसके ऊपर कॉल क्लिक चलेगा, वरना किस कहीं पे भी क्लिक करोगे और वो क्लिक होता जाएगा। तो इसलिए ये बाइंड का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है और react का नया एग्जाम्पल है। तो अभी तक जितने लोग इंटरव्यू दे रहे थे उन्होंने तो यूट्यूब पे पता नहीं कौन कौन से वीडियोस देखे हैं, तो उनके एग्जाम्पल रिसेंट भी नहीं है। अब आप चाहे और Code में हैं तो अब आपके रिसेंट एग्जाम्पल आने चाहिए। तो इस तरह से react का एग्जाम्पल देके आप समझाइएगा इंटरव्यूअर को कि हाँ इस तरह से बाइंड का ये यूज़ केस है यहाँ पे, और बहुत ही अच्छा यूज़ केस है। अब इस बटन को अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए अब आपके पास क्या है, बटन क्लिक भी है और react के अंदर ये जितना भी सब कुछ है, लाइब्रेरी, सर्वर, सबका एक्सेस है। तो react के अंदर जितने फंक्शन डिफाइन किए गए थे उनका भी आपको एक्सेस मिलता था। अभी हमारे केस में क्या है, हम चाहते हैं कि सिर्फ सर्वर का एक्सेस मिल जाए तो ठीक है, आपको एक का लेना है तो एक का लीजिए, वरना आपके पास एक्सेस सभी का है। यहाँ पे देखिए सभी का मिल गया एक्सेस। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक एग्जाम्पल है और मुझे बड़ा अच्छा लगा था ये एग्जाम्पल जब मैंने पहली बार क्लास के अंदर पढ़ाया था, पता नहीं कौन से कंट्री में पढ़ाया था, ये तो अलग बात है, लेकिन हाँ बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है और real world example use case है कि react के अंदर पहले कैसे होता था। मैं अभी भी इस एग्जाम्पल को देता हूँ। अब एक्चुअली मैं आपको इतना ऑन क्लिक, बाइंडिंग और ये सब नहीं करना पड़ता, बट अगर कभी गिटहब पे आपको दिखे कोई ऐसा, मैं भी Instagram वगैरह पे शेयर कर दूंगा ऐसा, कोई पुरानी रिपोजिटरी होगी मेरी या फिर कोई ऐसा Code बेस होगा, तो वहाँ पे आप ये बाइंडिंग का बहुत देखोगे। इनफैक्ट कभी कंपनी में जॉब करोगे जहाँ अभी भी चांसेस तो बहुत कम है, बट कोई लेगेसी अगर कुछ सपोर्ट हो रहा है या Code बेस रखा हुआ है तो उसमें देखिएगा, वहाँ पे आपको ये बाइंड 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 कीवर्ड हज़ार जगह दिखेगा। तो चलिए बस इतना ही बताना था इस कहानी के माध्यम से। इस वीडियो में आपका बाइंड कीवर्ड भी मैंने कंप्लीट करा दिया है, बड़ा इंटरेस्टिंगली, पता भी नहीं लगा कब कंप्लीट हो गया, और मुझे भी पता नहीं लगना चाहिए कि कब सब्सक्राइब हो जाए। और फटाफट हम रेस पे चल रहे हैं, हमारे हंड्रेड के की रेस पे, फटाफट कंप्लीट कराइए ताकि और आपको ऐसी कहानी और एक्सपीरियंस सुना पाएँ। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।